हे दोस्तो मैं आपका दोस्त आयुष कुमार फिर लोटा आया हूँ गोल्डन पेसर डॉटिन के नए वीडियो के साथ दोस्तो आज के वीडियो में हम बात करेंगे एक रुपे की 1964 वाली नोट के बारे में हे दोस्तो अगर आपके पास एक रुपे 1964 की नोट है जिस पे 20 सेरीज का सिरियल नंबर है तो आपको मिल सकते हैं 50,000 रुपे जी हाँ दोस्तो बस इस नोट पे गवर्नर एस भूता लिंगम की सिगनेचर होना जरूरी है एक रुपे की सारी नोट मुल्यवान है क्योंकि यह नोट RBI द्वारा नहीं बलकि भारत सरकार द्वारा चापी गई थी बाद में बीते चन सालों के बाद भारत सरकार ने पेसे चापना बंद कर दिया और RBI खुद सारी नोटे चापने लग गई बीते दिनों में भारत सरकार द्वारा छापी गई नोटों को मिलना मुश्किल होने लगा इसी वज़े से भारत सरकार द्वारा छापी गई नोटों के लिए लोग 30 से 50,000 रुपए देने के लिए तयार हो जाते है दोस्तो मैं आईश कुमार goldenpacer.in का founder यह नोट खरीदना चाता हूँ अगर आपके पास यह नोट है तो आप हमारी website goldenpacer.in पे जाकर अकाउंट बना कर हमें नोट की फोटो भेजे फिर हम आपकी नोट को परक कर उसका सही दाम लगाकर आपके आकाउंट में पेसे भेज देंगे आपको पेसे मिल जाने पर आप हमें यह नोट courier या post द्वारा हमेरे office के address पे भेज दे दोस्तो अगर आप इस नोट के बारे में पूरी जानकरी चाहते है तो आप हमारी वेबसाइट goldenpasser.in पे जाकर विस्तार से पढ़ सकते है लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई है तो दोस्तो अगर आप पुराने सिक्के और नोटों को बेचना या लेना चाहते हो और इस तरह के और वीडियो देखना चाहते है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें चैनल को सब्सक्राइब करने का आपसे कोई मुल्य नहीं लिया जाएगा यह बिलकुल फ्री है और सब्सक्राइब बटन के साइड में जो घंटी है उसे दबा कर आपको हमारा वीडियो सबसे पहले मिल जाएगा दोस्तो अगर आपको हमार वीडियो पसंद आया है तो आप वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें अपने दोस्तों के साथ मैं आयुश कुमार फिर लोटूंगा एक नए वीडियो के साथ धन्यवाद